नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 13 मई 2022। देख लेते हैं Indian Express के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आज हम जो इश्यूज डिस्कस करेंगे उनमें पहला तो रहेगा इन्फ्लेशन कंट्रोलिंग से रिलेटेड, दूसरा इशू रहेगा नेपाल की इकोनॉमी से रिलेटेड, तीसरा मैरिटल रेप और चौथा सेडिशन लॉ से संबंधित एक दो पॉइंट्स बस, और कुछ नहीं। तो ये आर्टिकल्स हैं, इनको हम देखते हैं डिटेल में। फर्स्ट आर्टिकल है when Prices Pinch. इसमें देखो सीधा पॉइंट ये है कि अभी नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस के द्वारा डेटा रिलीज़ किया गया है। पता पड़ा कि अप्रैल 2022 में इन्फ्लेशन 7.8% को भी क्रॉस कर गई है। इसका मतलब ये है कि पिछले आठ सालों में हाईएस्ट लेवल पे चल रही है। और इन्फ्लेशन भी कौन सी है? रिटेल इन्फ्लेशन, जिसको कैलकुलेट किया जा रहा है किसके बेसिस पे? कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के बेसिस पे। तो ऐसे में सेंट्रल बैंक को जो थ्रेशोल्ड दिया हुआ है फोर प्लस माइनस टू परसेंट, जिसमें हाईएस्ट परसेंट कितना हो गया छः परसेंट, उसको भी क्रॉस कर चुका है। तो ये अपने आप में कंसर्न वाली चीज़ है। देखो इन्फ्लेशनरी प्रेशर को देखते हुए आपको पता है कि मई में फिर अभी मीटिंग बुलवाई थी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने, और रेपो रेट और सीआरआर को राइज भी किया था। टारगेट है कैसे भी करके इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना, ठीक है। इसके लिए देखो एक तो ये कारण बताया जाता है कि इतनी महंगाई क्यों बढ़ गई, क्योंकि RBI के लिए बताया जा रहा है कि सेंट्रल बैंक जो है वो बिहाइंड द कर्व है, मतलब टाइम पर सही एक्शन नहीं लिया गया और हम लेट हैं, इस वजह से इतनी महंगाई बढ़ गई। महंगाई बढ़ने के कई कारण हैं, जिसमें एक कारण तो है फूड इन्फ्लेशन। अभी जिस तरीके से खाद्य पदार्थ जो हैं वो बहुत महंगे हो रहे हैं, फूड आइटम्स हैं वो महंगे होते चले जा रहे हैं, ठीक है। ऐसे में कंज्यूमर फूड प्राइस इंडेक्स है वो तो 8.38% पे ट्रेड कर रहा है, जो कि मार्च में कितना था 7.68%। तो खाने पीने की चीज़ें ज़बरदस्त तरीके से महंगी हुई है, चाहे फिर वो सब्जी हो, सीरियल हो, ऑयल हो, फैट्स हो, कुछ भी हो। इसके आगे ये जो फूड प्राइस राइज हुई है इसी का सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट है, क्योंकि फूड तो हर किसी को बेसिक रिक्वायरमेंट्स में चाहिए ही होता है। अब ये तो फूड का तो चलो ठीक है कि हम जो कोर इन्फ्लेशन को कैलकुलेट करते हैं तो फ्यूल एंड फूड दोनों को एक्सक्लूड कर देते हैं, बट अगर हम कोर इन्फ्लेशन की बात भी करें तो वहाँ पर भी आप देखो फूड एंड फ्यूल को आपने एक्सक्लूड कर दिया, हटा दिया, फिर भी अगर हम देखें तो सेवन परसेंट पे चल रहा है अभी कोर इन्फ्लेशन भी। इसके लिए हम किन सब ग्रुप्स पर ध्यान देते हैं कोर इन्फ्लेशन में, जैसे clothing, footwear, household goods हैं, या सर्विसेज ले रहे हैं, पर्सनल केयर प्रोडक्ट खरीद रहे हैं, या कहीं घूमने फिरने जा रहे हैं, मनोरंजन के लिए मूवी जा रहे हैं, कहीं पर भी बोलो ये भी बहुत ज़्यादा एलिवेटेड प्राइस चल रही है। सो ओवरऑल देखो कि फूड इन्फ्लेशन तो ज़्यादा हुई है, बट कोर इन्फ्लेशन भी पिछले कुछ समय से लगातार बनी हुई है। और एक चीज़ हमेशा ध्यान रखें कि कोर इन्फ्लेशन जब बढ़ती है ना तो बढ़ने में भी टाइम लगाती है और घटने में भी टाइम लगाती है, क्योंकि फूड एंड फ्यूल तो क्या फ्लक्चुएट करते हैं, बहुत क्विकली इनमें वेरिएशन आता है। तो फूड प्राइस इंडेक्स अगर राइज हुआ है तो उसको तो फिर भी कंट्रोल करने में ज़्यादा टाइम ना लगे, हो सकता है ऐसा, बट कोर इन्फ्लेशन अगर बढ़ जाती है ना तो टेंशन बढ़ जाती है।
अब दूसरी तरफ आप जानते हो जैसे जैसे कोविड हट रहा है तो अब क्या है, सर्विस रिलेटेड जो डिमांड है वो भी राइज हो रही है, कंटेक्ट बेस्ड सर्विस है वो भी बढ़ेगी, तो महंगाई बढ़ने के और चांसेस बढ़ जाते हैं। सो, ऐसे में मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग हुई, रिजल्ट ये निकल के आया अभी मई में, जो होनी मीटिंग तो थी जून में, पर मई में ही मीटिंग करनी पड़ गई। तो ऐसे में रेपो रेट को तो पॉइंट फोर परसेंट से राइज किया, सी आर आर को पॉइंट फाइव परसेंट से राइज किया, जिससे कि मार्केट में जो लिक्विडिटी है उसको एब्जॉर्ब किया जा सके। सो ओवरऑल देखा जाए तो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के ऊपर ये जो इन्फ्लेशनरी प्रेशर बना, एक तो इकोनॉमी पे बना हुआ है इन्फ्लेशन, भाई महंगाई बढ़ रही है, बट उसको एस्टिमेट प्रॉपर नहीं कर पाए, इस वजह से बोले महंगाई इतनी ज़्यादा बढ़ गई। अब देखो बात ऐसी है कि पेंडेमिक से, पेंडेमिक का जो टाइम था ना, उस टाइम पर इकोनॉमी को प्रॉपर पेस पे रखने के लिए मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने रेपो रेट को दो बार रिड्यूस किया था, दो बार कम किया था, जिससे कि मार्केट में लिक्विडिटी बनी रहे। एक बार तो किया था पॉइंट सेवन फाइव परसेंट और एक बार किया था पॉइंट फोर परसेंट। सो अगर इसी से हम रिवर्स होते हुए देखें तो इस केस में पॉइंट फोर परसेंट वाला तो स्टे, स्टांस ऑलरेडी ले लिया है, मतलब जितना फोर्टी बेसिस पॉइंट रिडक्शन किया गया था कोविड के टाइम पे एक बार में रेपो रेट में, उतना तो अभी राइज हो चुका है। अब हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि प्री पेंडेमिक लेवल पे जाने के लिए पॉइंट सेवन फाइव परसेंट या seventy five basis point repo rate और राइज होगी। अगर हम ओवरऑल दोनों का अक्यूमुलेट करें तो टोटल कितना परसेंट हो जाएगा रेपो रेट, 5.15% जो कि पेंडेमिक से पहले था। और इससे हम यहीं पर नहीं रुकने वाले हैं, क्योंकि महंगाई जो है वो लगता नहीं है कि इतनी जल्दी इतनी रेट राइज करने से ही कंट्रोल में आ जाएगी। करना क्या पड़ेगा, और ज़्यादा इंटरेस्ट रेट या रेपो रेट को राइज करना पड़ेगा, जिसको हम बोलेंगे टर्मिनल रेट, जहां पर जाकर के RBI रुकेगा कि हाँ जी चलो ठीक है, अब इससे ज़्यादा हमें रेपो रेट राइज नहीं करनी है, तो वो और भी ज़्यादा हो सकती है। तो RBI के द्वारा तो ये देखो कदम उठाए जा रहे हैं। तो ये तो हो गया मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी या मॉनेटरी पॉलिसी का काम। अब सवाल ये है कि क्या ये मॉनेटरी पॉलिसी के द्वारा, मॉनेटरी पॉलिसी के बेसिस पे ये कदम उठाए जा रहे हैं, ये इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने में एडिक्वेट है या कुछ कमियां हैं? इसका आंसर हम नेक्स्ट आर्टिकल में लेंगे। आर्टिकल का टाइटल है don't leave it to RBI. Jahangir Aziz का लिखा हुआ ये आर्टिकल है। टाइटल से पता पड़ गया ना आपको कि don't leave it to RBI, मतलब केवल RBI पे मत छोड़ो भाई। तो पॉइंट वही है, इन्फ्लेशन बढ़ रही है, RBI ने रेपो रेट और सीआरआर दोनों राइज कर दिया, टारगेट है मार्केट से लिक्विडिटी को एब्जॉर्ब करना। तो राइटर एक ही सवाल उठा रहे हैं कि जिस तरीके से एग्रेसिवली मॉनेटरी टाइटनिंग की तरफ बढ़ रहा है RBI, क्या ये सही रास्ता है पॉलिसी का? तो राइटर जो हैं वो कुछ समझाना चाह रहे हैं कि बोले जब भी हम मॉनेटरी पॉलिसी की बात करते हैं जिसमें RBI अपनी तरफ से इंटरेस्ट रेट्स को वेरी करता है और इकोनॉमी को एक तरीके से प्रॉपर पाथ पे लेके आना होता है जिसमें इन्फ्लेशन भी कंट्रोल हो और इकोनॉमिकल एक्टिविटीज़ भी प्रॉपर हो। बट आज की जो परिस्थितियां हैं वो थोड़ी सी ट्रिकी हैं। हम सीधा केवल मॉनेटरी पॉलिसी पर रिलाई नहीं कर सकते। इसमें एक तो फिस्कल पॉलिसी की रिक्वायरमेंट होगी, बट एक बार हम ये समझें कि मॉनेटरी पॉलिसी के हिसाब से जो इंटरेस्ट रेट्स हाई की हैं तो वो कैसे इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने में हेल्प करती है वो जानते हैं। देखो यहाँ पर राइटर जो है वो तीन तरीके बता रहे हैं कि जब भी इंटरेस्ट रेट राइज की जाती है तो इन्फ्लेशन कैसे कंट्रोल आती है। पहला तरीका तो ये होता है इसमें कि इन्फ्लेशन रेट को कंट्रोल करने के लिए आपने जैसे इंटरेस्ट रेट राइज की या जो आपकी पॉलिसी रेट है वो राइज की, तो आप क्या करते हो कि भाई आने वाले टाइम पर एक्सपेक्टेशन आपकी ये हो जाती है कि आने वाले टाइम पर ज़रूर महंगाई कम हो जाएगी, क्योंकि बोले लोगों के हाथों में पैसा कम होगा तो अपने आप ही डिमांड रुक जाएगी तो महंगाई कम हो जाएगी। तो राइटर का सीधा ये कहना है, बोले ये जो मैकेनिज्म है ना ये हमारे यहाँ पर काम ही नहीं करता है जिसमें हम फ्यूचर की बात करें, हमारे यहाँ पर करंट पे ज़्यादा डिपेंडेंसी रहती है, ठीक है। और दूसरा चीज़ क्या है कि आज अगर आप रेपो रेट को राइज़ कर रहे हो या जो पॉलिसी रेट है उसको राइज़ कर रहे हो तो पॉलिसी रेट का इम्पैक्ट मार्केट में पहुंचते पहुंचते कितना टाइम लगता है, इसको बोलेंगे मॉनेटरी ट्रांसमिशन। तो ये डेवलप्ड मार्केट में बोलो बहुत अच्छे से काम करता है कि जहां पर आपने अभी इंटरेस्ट रेट राइज की, एक डेढ़ महीने के अंदर अंदर सारा रिजल्ट आपको मिलना शुरू हो गया। बट हमारे यहाँ पर इकोनॉमी में एकदम से मॉनेटरी ट्रांसमिशन इतना एक्टिवली इतना इफेक्टिवली नहीं दिखता है। क्यों? क्योंकि बैंकिंग में अभी भी हमारा जो फाइनेंशियल इंक्लूजन है ना वो अभी भी अप टू द मार्क नहीं है। दूसरा, इकोनॉमी में जो इनफॉर्मल सेक्टर है वो बहुत ज़्यादा ऑपरेट करता है। तो ऐसी परिस्थितियों में हमें ये जो इफेक्ट है, ये जो पॉइंट है कि रेपो रेट बढ़ाने के चलते मार्केट में डिमांड रुक जाएगी, डिमांड रुकने के बाद में हम कंट्रोल कर पाएंगे। डिमांड तो पहले ही रुकी हुई है भाई, प्रॉब्लम तो सप्लाई साइड की है। तो बोले ये जो पॉइंट है कौन सा कि एक्सपेक्टेशन इन्फ्लेशन का रिड्यूस होने का जो है वो काम करेगा, बोले ये India में आप एम्पेरिकली देख लो बहुत कम देखने को मिलता है। ये या तो लैटिन अमेरिकन कंट्रीज जैसे ब्राज़ील का नाम लिया है, क्योंकि ब्राज़ील में जो है ना उधार लेन देन का जो तरीका होता है वहाँ पर इन्फ्लेशन इंडेक्सिंग के बेसिस पे काम होता है। इसका मतलब कि आप बॉन्ड रिलीज़ कर रहे हो उधार लेने के लिए और उसको आपने इन्फ्लेशन के साथ में सेटल कर दिया ना, इसका मतलब अब इन्फ्लेशन चाहे बढ़े चाहे कम हो बट आपके बॉन्ड की वैल्यू में ज़्यादा वेरिएशन नहीं आएगा। इसका मतलब आपने जितना उधार लिया है ना उस उधारी का रियल वैल्यू में ज़्यादा कंसिडरेशन होगा, ना कि नॉमिनल वैल्यूज़ में। तो ये चीज़ें हमारे यहाँ पर एप्लीकेबल नहीं होती, राइट। तो ऐसे में मॉनेटरी ट्रांसमिशन अच्छे से ना होने की वजह से ये जो फर्स्ट फैक्टर है कि इंटरेस्ट रेट राइज करने की वजह से फ्यूचर में डिमांड कंट्रोल होने की वजह से इन्फ्लेशन कंट्रोल हो जाएगी, बोले ये India में एप्लीकेबल नहीं है, ये डेवलप्ड कंट्रीज़ या फिर ब्राज़ील जैसे कंट्रीज़ में एप्लीकेबल है।
दूसरा पॉइंट ये आता है कि जब इन्फ्लेशन राइज की, सॉरी इंटरेस्ट रेट जब राइज की जाती है तो आप देखो कि फॉरेन एक्सचेंज है वो बढ़ जाता है। कैसे भाई, सीधी सी बात है, अगर रेपो रेट बढ़ती है तो इसका मतलब क्या हो गया, मार्केट में से रुपए को, रुपी को हम एब्जॉर्ब करेंगे। रुपी जब एब्जॉर्ब होगा तो रुपी का वैल्यू क्या होगा, राइज। रुपी का वैल्यू अगर राइज हो रहा है तो मनी, हमारी मनी क्या है, अप्रिशिएट होगी, हमारी इकोनॉमी को स्ट्रेंथ मिलेगी। तो उस केस में फॉरेन कैपिटल क्या करेगा, हमारे देश में आएगा कि चलो यार इंटरेस्ट रेट वहाँ पे अच्छी मिल रही है तो एक काम करते हैं वहीं इन्वेस्ट करते हैं ना, वहाँ से रिटर्न अच्छा मिलेगा। तो वो लोग वहाँ पर, यहाँ पर India में आकर के इन्वेस्ट करते हैं। बट ये भी मैकेनिज्म India में इतना स्ट्रांगली काम नहीं करता है। ये भी लैटिन अमेरिका, यूरोपियन कंट्रीज़, वहाँ पर ज़्यादा इफेक्टिवली काम करता है। तो बोला जो सेकंड रूट है ना, जिसमें एक्सचेंज रेट का फ़ायदा मिलता है, अगर आप थोड़ा सा राइज कर देते हो इंटरेस्ट रेट को तो लोग इन्वेस्ट करने के लिए अट्रैक्ट होते हैं। बोले ये भी हमारे यहाँ पर इफेक्टिवली काम नहीं करता। और इसके लिए अगर हम चाहें भी कि हमारे यहाँ पर एक्सचेंज रेट को राइज किया जाए, रुपए रुपी की वैल्यू को थोड़ा अप्रिशिएट किया जाए, तो हमें इंटरेस्ट रेट और ज़्यादा एग्रेसिवली बढ़ानी पड़ेगी। तो वो एग्रेसिवली बढ़ाना हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा क्योंकि कंज्यूमर ऑलरेडी क्राइसिस में है भाई, ठीक है। तो इस तरीके से अगर इंटरेस्ट रेट राइज कर दी तो फिर बाद में और क्राइसिस आ जाएंगे। सो ओवरऑल देखा जाए तो ये जो अभी काम किया गया है यूएसए के फेडरल रिजर्व के द्वारा, उन्होंने जिस तरीके से एग्रेसिवली अपनी इंटरेस्ट रेट राइज की है, उनको सीधा फ़ायदा मिला है कि नहीं? बोले ये इफेक्टिव हम, ये चीज़ जो है ये India में इफेक्टिव नहीं है। तो दोनों पॉइंट्स क्या हो गए, एक तो सीधा कि एक्सपेक्टेशन ऑफ इन्फ्लेशन, और दूसरा पॉइंट हो गया कि आप जो करेंसी एक्सचेंज है उसकी बात कर रहे हो। बोलो दोनों पॉइंट पे आकर के इंटरेस्ट रेट राइज करना इफेक्टिव नहीं होता India के केस में। तब दोनों केसेस India के लिए काम नहीं करते तो करता कौन सा काम है, फिर क्यों RBI ने इंटरेस्ट रेट राइज किया है? वो है तीसरा हमारा फेज, तीसरा जो पॉइंट है वो इसमें क्या है कि हमारे यहाँ पर इंटरेस्ट रेट राइज करने का टारगेट होता है कि क्रेडिट को ग्रोथ ना मिले। इसका मतलब कि लोग जो उधार लेते हैं ना सस्ती रेट चलने की वजह से, वो उधार लेनी बंद कर दे। इसका मतलब कॉस्ट ऑफ बोरोइंग थोड़ी सी राइज कर दी जाए। तो राइटर ये बोलना चाह रहे हैं कि यहाँ पर हम एक बार खुद हमारी अगर इकोनॉमी पे नज़र डालें ना, तो मिड 2021 से लेकर अभी तक देखा, मिड 21 तक तो क्रेडिट ग्रोथ नेगेटिव थी, क्योंकि आपको पता है ना जिस तरीके से जो लोगों ने लोन लिए हुए थे उनको रिस्ट्रक्चर करने की नौबत आ गई थी, ईएमआई टाइम पे नहीं जा रही थी, वो प्रॉब्लम हो गई थी, तो उस टाइम पर तो लोन लिया ही नहीं गया। अब लोन लेने की शुरुआत मिड 2021 से लेकर अभी तक हुई भी है ना, तो केवल जीडीपी का 2% तक ही अभी तक एवरेज जा रहा है एनुअली क्रेडिट के तौर पे। मतलब लोग उधार लेने से अभी भी कतरा रहे हैं।
तो आप एक चीज़ बताओ कि इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए आपने इंटरेस्ट रेट राइज की है। इंटरेस्ट रेट राइज करने से ये होगा कि लोग जो उधार लेकर के बैठे हैं या जो लोग उधार लेने वाले हैं उनको उधार लेने से आप रोक रहे हो। तो ऐसे में तो आप क्या करते हो, क्रेडिट ग्रोथ रुक गई, लोगों के हाथ में पैसा कम कम आ गया और पैसा कम आ गया तो अपने आप ही डिमांड कम हो जाएगी, तो इन्फ्लेशन कंट्रोल हो जाएगी। तो ये मैकेनिज्म India में बेशक काम करता है, बट क्या ये सही है जब हमारे देश में जीडीपी का केवल दो परसेंट ही क्रेडिट अभी लेवल चल रहा है? तो ऐसे में जो टारगेट है वो मिस करेगा कि नहीं? तो राइटर जो है वो सीधा बोलना चाह रहे हैं कि भाई इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए मॉनेटरी पॉलिसी के मॉनेटरी पॉलिसी स्टांस में अगर आप पॉलिसी रेट को राइज करते हो, इंटरेस्ट रेट को राइज करते हो, तो तीन मेथड होते हैं इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के, जिनमें दो मेथड्स तो India में एप्लीकेबल नहीं है प्रॉपरली और तीसरा मेथड एप्लीकेबल है तो वहाँ पर इफेक्टिवनेस नहीं दिखेगी आपको। ये एग्जैक्टली कुछ एनालिस्ट जो हैं उनका ये कहना है, राइटर ये बोलना चाह रहे हैं, कुछ एनालिस्ट हैं उनका ये कहना है कि इन्फ्लेशन मॉनेटरी पॉलिसी डायनामिक्स का जो जो कैलकुलेशन है ना, कौन सा 2010-11 का, बोलो उस टाइम पर RBI ने एग्रेसिवली इंटरेस्ट रेट राइज की थी और उसका रिजल्ट ये हुआ था कि हमने बहुत हद तक कंट्रोल कर लिया था महंगाई को। बट राइटर यहाँ पर कुछ और आर्ग्यूमेंट देना चाह रहे हैं, वो ये कि उस टाइम पर रियल जीडीपी ग्रोथ 10% हुआ करती थी पर क्वार्टर, और अभी क्या चल रही है, एवरेज एनुअल चल रही है पाँच, साढ़े पाँच या छः परसेंट, और जबकि दो हज़ार बाईस तेईस का जो है ट्रेजेक्ट्री अगर देखें तो वो साढ़े सात परसेंट के नीचे नीचे आ चुकी है। तो बोले एक तो हमारा जीडीपी ग्रोथ रेट देखो ना एक बार रियल टर्म्स में, ठीक है ना, तो एक तो ये पॉइंट यहाँ पर हाईलाइट करना चाह रहे हैं राइटर। इसके अलावा और क्या बोलना चाह रहे हैं कि नॉमिनल क्रेडिट ग्रोथ उस टाइम पे ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव परसेंट थी, इसका मतलब उस टाइम पर लोग उधार भी ज़बरदस्त तरीके से ले रहे थे दो हज़ार दस ग्यारह में। तो ऐसे में आप देखो कि जीडीपी भी अच्छा परफॉर्म कर रही थी और लोग उधार भी ज़बरदस्त तरीके से ले रहे थे, इसलिए महंगाई बढ़ रही थी वहाँ पर। या फिर महंगाई को कंट्रोल करने के लिए उस टाइम पर RBI ने इंटरेस्ट रेट राइज की थी, तो उसके पीछे कुछ ना कुछ बेसिक्स थे। बट आज की परिस्थिति देखें तो क्रेडिट कहाँ पर अवेलेबल है, क्रेडिट तो जीडीपी का केवल दो परसेंट के लगभग ग्रो कर रहा है। तो ऐसे में इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए अगर RBI रेपो रेट को राइज करता है तो बोले यहाँ पर थोड़ी सी प्रॉब्लम आ जाती है, ना तो जीडीपी अच्छा परफॉर्म कर रही है, कहाँ सात आठ परसेंट के लगभग ही चल रही है, और ना हमारे यहाँ पर अभी क्रेडिट ग्रोथ है वो देखने को मिल रही है। तो RBI की इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए रेपो रेट को राइज करना इतना इफेक्टिव हो चांसेस कम है। दूसरी चीज़ क्या है कि ये जो इन्फ्लेशन है ना, ये सप्लाई साइड की वजह से है, ना कि डिमांड साइड, क्योंकि डिमांड तो अभी भी फंसी पड़ी है। डिमांड तो अभी भी लोगों को देखो बेसिक कंजम्पशन जो है उन्हीं उन्हीं पे ज़्यादा रिलाई कर रहे हैं, कुछ नया खरीद ही नहीं रहे हैं लोग। तो ऐसे में प्रॉब्लम कहाँ है फिर, वो आती है एक्सटर्नल वल्नरेबिलिटीज़, बाहरी जो परिस्थितियां हैं उसकी वजह से हमें परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। जिनमें एक परिस्थिति तो यह आ गई कि यूएसए के फेडरल रिजर्व ने जो इंटरेस्ट रेट राइज की है ना, उसके चलते हमारे यहाँ से पैसा जो डॉलर है वो निकल के बाहर जा रहा है। अब डॉलर निकल के जा रहा है तो रुपी एप्रिशिएट डेप्रिशिएट हो रहा है, रुपी की वैल्यू कम हो रही है, तो हम जो भी इंपोर्ट कर रहे हैं ना वो महंगा पड़ रहा है हमारे। इसके अलावा महंगाई जो ज़्यादा देखने को मिल रही है वो फूड कमोडिटी में ज़्यादा देखने को मिल रही है, जो ऑलरेडी हमने देख लिया। साथ में कंजम्पशन की हम बात करें तो कंजम्पशन बोला अभी भी प्री पेंडेमिक लेवल तक नहीं पहुंच पाया है। दूसरा एक प्रॉब्लम और क्या बता रहे हैं राइटर कि हमारे देश में एक मुहिम चल रही है फॉर्मलाइजेशन की तरफ ले जाना, कि भाई जीएसटी में एनरोल करवाओ, इनफॉर्मल सेक्टर को फॉर्मलाइजेशन में लेके जाओ, जिससे कि जो लेबर है उनको फ़ायदा मिले। जबकि आपको पता है हमारे देश में कितना कंट्रीब्यूशन है इनफॉर्मल सेक्टर का। तो फॉर्मलाइजेशन की तरफ लेके जाते हैं ना, तो भाई सीधी सी बात है हाई कॉस्ट चेन में आपको एंटर होना पड़ता है, वहाँ पर आपको टैक्स भी पे करना होता है, टैक्स के लिए आपको मशीनरी भी मेंटेन करनी होती है, उसी के हिसाब से काम होता है, तो कॉस्टिंग भी राइज हो जाती है। इनफॉर्मल सेक्टर में कॉस्टिंग रिड्यूस होती है, कम कॉस्टिंग होती है, तभी तो हर कोई अपना छोटा सा धंधा लेके बैठ जाता है, रोजी रोटी कमा लेता है। बट हमारे यहाँ पर इनफॉर्मल से फॉर्मलाइजेशन की तरफ जो ले जाया जा रहा है, बोले ये भी एक बहुत बड़ा कारण है। जब कॉस्टिंग राइज हो रही है, लागत बढ़ रही है, और लागत बढ़ रही है तो भाई सीधी सी बात है कि लोगों को पैसा भी ज़्यादा खर्च करना पड़ रहा है, तो वो अपने आप ही महंगाई बढ़ाने का कारण हुआ कि नहीं। और इसी के चलते आज जो लेंडिंग रेट है वो भी राइज हो रही है, तो उसकी वजह से और महंगाई बढ़ जाएगी। भाई सीधी सी बात है कि आज डिमांड रुकी पड़ी है, बिजनेस इतना एक्टिवली काम नहीं कर रहे हैं, तो अगर कोई उधार लेने जाएगा उनको अगर ब्याज ज़्यादा देना पड़ेगा तो वो तो अपनी प्रोडक्ट को महंगा बेचेंगे कि नहीं, सीधी सी बात है। तो ऐसे में बोला और ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। तो मॉनेटरी पॉलिसी को टाइट करने का नुकसान इनफॉर्मल सेक्टर को पड़ेगा। इनफॉर्मल सेक्टर या फिर जो फॉर्मलाइजेशन की तरफ हम जा रहे हैं ज़्यादा, जिसमें लोग उधार लेकर के अपने बिजनेस को एक्सपेंड करने की कोशिश कर रहे हैं, तो बोला ये चीज़ें और ज़्यादा कॉम्प्लेक्स बन जाएंगी। तो सो ओवरऑल ये बोलना चाह रहे हैं कि जी जीडीपी ग्रोथ का भी थोड़ा ध्यान दो। तो देखो बात ऐसी है, राइटर का कहना ये है कि RBI ने जो कुछ भी किया है ये देखो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सिचुएशन है, करने की ज़रूरत थी, इंटरेस्ट रेट राइज कर दी कर दी। पर सवाल यह है कि क्या मॉनेटरी पॉलिसी अकेली सब कुछ कर देगी? बिल्कुल भी नहीं। इसमें जो फिस्कल पॉलिसी है, दैट मीन्स गवर्नमेंट है ना, गवर्नमेंट को भी एक सपोर्ट देने की ज़रूरत है जिससे कि लोगों को महंगाई से थोड़ा सा कम इम्पैक्ट आए। और साथ में जो सबसे इंपॉर्टेंट काम है वो ये कि जो आज के टाइम पर जियोपॉलिटिकल टेंशन्स चल रही है ना यूरोप में, चाइना यूरोप में, उसको ख़त्म करवाओ एक तो आप। दूसरी चीज़, चाइना ने जिस तरीके से जीरो कोविड पॉलिसी कि एकदम कर्ब लगा दिए, कोई ट्रांजैक्शन नहीं, कोई लेन देन नहीं, पूरी दुनिया से लेन देन एकदम चौक कर दिया, बोले इस तरीके की पॉलिसीज़ की वजह से इकोनॉमिक ट्रांजैक्शंस रुक जाते हैं। गवर्नमेंट को फिस्कल सपोर्ट देना चाहिए और जो रिफॉर्म्स लाए जा रहे हैं ना वो सोच समझ करके लानी चाहिए, ऐसे नहीं कि डिसरप्शन आ जाए। जैसे फॉर्मलाइजेशन की हम बात करें या फिर सप्लाई चेन में जो प्रॉब्लम हो उनको करेक्ट करना, तो केवल अकेली मॉनेटरी पॉलिसी सब कुछ नहीं कर सकती है, इन टास्क को भी हमें परफॉर्म करना होगा, तब जाके महंगाई कंट्रोल में आएगी, नहीं अकेले RBI से कुछ नहीं होना है। आगे चलते हैं।
अगला आर्टिकल है Kathmandu is not Colombo. Article को लिखा है यहाँ पर शंकर पी शर्मा। ये देखो नेपाल के एम्बेसडर हैं जो India में डिप्लॉयड है। इनका ये कहना है कि जिस तरीके से श्रीलंका में इकोनॉमिक क्राइसिस आया, बोले ऐसा ही कुछ नेपाल में भी इकोनॉमिक एनवायरनमेंट बना, तो ऐसे बोलने लग गए, बोले नेपाल भी श्रीलंकन इकोनॉमी की तरह बर्बाद हो जाएगा। बट एक बार हम थोड़ा सा ध्यान दें तो नेपाल की इकोनॉमी इतना ज़्यादा वल्नरेबल नहीं है जितना कि श्रीलंकन इकोनॉमी है। देखो श्रीलंकन इकोनॉमी की अगर हम बात करें तो वहाँ पर जब से ईस्टर अटैक हुआ है 2019 में, उसके बाद में पेंडेमिक का आना, जिसकी वजह से पूरा का पूरा जो ट्रैवल टूरिज्म है वहाँ का ठप हो गया, इसकी वजह से बोला बहुत ज़्यादा क्राइसिस आ गए। नहीं तो श्रीलंका के सोशल इंडिकेटर्स देखो, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स देखो, बहुत शानदार परफॉर्म करता है साउथ एशिया में श्रीलंका। पर दूसरी तरफ नेपाल की हम बात करें तो नेपाल देखो धीरे धीरे अपनी इकोनॉमी के बेस को राइज कर रहा है। नो डाउट कोविड नाइन्टीन ने नेपाल की इकोनॉमी को भी डेंट किया है, पर नेपाल जो है वो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी एक्सपोर्ट करने के लिए रेडी है। मेनली टारगेट रहेगा India और दूसरे नंबर पे रहेगा बांग्लादेश। तो ऐसे में नेपाल जो है वो India के साथ में अपने इंटीग्रेशन को बहुत ज़्यादा एक तरीके से कंसिडर करता है, कारण कि नेपाल और India के बीच में सोशियो कल्चरल इकोनॉमिक टाइज हमेशा से रहे हैं। इवन आपको पता है पोरस बॉर्डर भी है, वहाँ पर हमें आने जाने के लिए कोई वीज़ा दिखाने की ज़रूरत नहीं है, आपके पास में आधार कार्ड है या सिटीजनशिप का प्रूफ है, मतलब आपके पास वोटर आईडी है India की, तो आप ईजिली वहाँ पर घुस सकते हो, समझ गए। तो इस तरीके से वहाँ पर नेपाल के लोग भी India में आसानी से आते हैं और हमारे लोग भी नेपाल में आसानी से जाते हैं। तो ओवरऑल आप देखो कि नेपाल की इकोनॉमी में चांसेस तो वल्नरेबिलिटी के बहुत है, क्योंकि बोला हमारे ऊपर करंट अकाउंट डेफिसिट जो है वो साढ़े तीन परसेंट से बढ़कर के साढ़े नौ परसेंट तक हो गया था जीडीपी का। इसका मतलब बोला इंपोर्ट हमारा बहुत ज़्यादा हो गया, एक्सपोर्ट रुक गया था, तो ऐसे हमें बहुत प्रॉब्लम का सामना करना पड़ा। पर आज की परिस्थिति ऐसी है कि हमारे पास में फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व छः से सात महीनों का इंपोर्ट करने की व्यवस्था है, इसलिए हम ये कह सकते हैं कि बुरी परिस्थिति तो नहीं है। श्रीलंका में तो अभी एक डेढ़ महीने दो महीने तक का ही रह गया था, ठीक है। दूसरा, श्रीलंकन इकोनॉमी किस पे डिपेंडेंट थी वो आपको पता है ही, पर वो वही चीज़ है कि वहाँ पर अभी जिस तरीके की इक्वेशन चल रही है, जिसमें पॉलिट पहले तो इकोनॉमिक क्राइसिस फिर पॉलिटिकल क्राइसिस, बोला ऐसा सिनेरियो नेपाल में नहीं है, ठीक है। हम लोगों के पास में रेमिटेंस भी अच्छा खासा आ रहा है। श्रीलंका के पास में क्या प्रॉब्लम थी, रेमिटेंस आता था जो श्रीलंकन बाहर जाके काम करते थे, बोलो रेमिटेंस रुक गया। दूसरा, यहाँ पर श्रीलंका का जो भी इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट हो रहा था वो इन्वेस्टमेंट नहीं आ रहा है, लोग वहाँ पर इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं। एक्सपोर्ट प्रमोशन के लिए श्रीलंकन गवर्नमेंट ने बहुत कोशिशें की, पर वो बोला अभी तक रिवाइव नहीं कर पा रही हैं, परिस्थितियाँ बहुत बुरी हैं। और आज एक्सटर्नल डेट इतना हो गया है कि श्रीलंकन इकोनॉमी बहुत ज़्यादा क्राइसिस में हो गई, इंपोर्ट भी नहीं कर पा रही है। वैसे तो आईएमएफ के साथ में बहुत ज़्यादा इंगेजमेंट है, India ने बहुत सपोर्ट दिया श्रीलंकन इकोनॉमी को, ये हमें पता है, ठीक है।
दूसरी तरफ नेपाल की बात करें तो नेपाल में करंट अकाउंट डेफिसिट है, उसको कंट्रोल करने की पूरी कोशिशें की जा रही है, चाहे फिर वो इंपोर्ट पे बैन ही क्यों ना करना पड़े, ठीक है। इसके अलावा नेपाल जो है अपने एक्सपोर्ट को, जिसमें इलेक्ट्रिसिटी मेन है, उस पर भी ध्यान दिया जा रहा है और बाकी और चीज़ों पर भी फोकस किया जा रहा है। रेमिटेंस बोला अच्छा खासा आ रहा है। दूसरा, टूरिज्म सबसे ज़्यादा क्राइसिस में गया है जब से पेंडेमिक आउटब्रेक हुआ है। बोला टूरिज्म हमारी इकोनॉमी में ज़्यादा कंट्रीब्यूट नहीं करता, हमारी इकोनॉमी में केवल 2.2% कंट्रीब्यूशन है टूरिज्म का, जबकि श्रीलंका में कितना है, लगभग 5%। तो ऐसे में टूरिज्म का ठप होना भी श्रीलंकन इकोनॉमी के लिए सबसे बड़ा एक इम्पैक्ट रहा। फिर बात आ जाती है डोमेस्टिक और डोमेस्टिक इश्यूज़ की बात करो या फिर एक्सटर्नल इश्यूज़ की बात करें, तो ऐसे में जो लोन है नेपाल पर वो इतना ज़्यादा नहीं है उनकी इकोनॉमी के कंपैरिजन में जितना श्रीलंका पर बढ़ गया। वही बात है, देखो जिस तरीके से चाइना ने इन्वेस्ट किया है श्रीलंका में, श्रीलंका ने बिल्कुल ओपन करके रखा है अपने आप को, ठीक है, कि जी आओ और हमारे यहाँ पर इन्वेस्ट करो। वो हम्बनतोता पोर्ट हो गया, कोई भी डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ कराई हैं तो लोन ही लिया गया है। अब लोन तो जब इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होगी तभी आप रीपे कर पाओगे रेवेन्यू कलेक्शन के बेसिस पे। पर नेपाल में ये बताया जा रहा है यहाँ पर राइटर के द्वारा कि हमने इतना ज़्यादा एक्सपोजर नहीं रखा। वैसे एक चीज़ क्लियर है कि नेपाल में भी अच्छा खासा इन्वेस्ट किया है यहाँ पर चाइना ने। अब वो तो टाइम बताएगा कि कैसे मैनेज करने वाली बात है। बाकी फ़िलहाल नेपाल के एम्बेसडर जो हैं वो यही कहना चाह रहे हैं कि भाई हमारी इकोनॉमी इतनी ज़्यादा क्राइसिस में नहीं है। दूसरा, फॉरेन एक्सचेंज अर्निंग भी बोला हम थोड़ा थोड़ा राइज कर रहे हैं, इंपोर्ट को रिड्यूस किया है हमने 50 से 100% तक बैन किया है। पर वही चीज़ है कि ये लॉन्ग टर्म तक काम नहीं चलेगा, क्योंकि अगर आप इंपोर्ट को, सस्ते इंपोर्ट को अगर बैन कर दोगे कि भाई फॉरेन एक्सचेंज हमारा ख़त्म ना हो जाए, तो बोलो फिर वो लॉन्ग टर्म में आपको प्रॉब्लम में डाल देगा, क्योंकि महंगाई बढ़ जाएगी फिर, ठीक है। तो ऐसी परिस्थितियों में बोले ये हम थोड़ा सा हमारा एक्सपोर्ट को ही राइज करने के काम कर रहे हैं, जिसमें इलेक्ट्रिसिटी मेन है और बाकी दूसरी और चीज़ों पर भी हम काम कर रहे हैं धीरे धीरे। और दूसरा, 2015 में जब नेपाल में अर्थक्वेक आया था तो उसके बाद में हमने हमारी इकोनॉमी में एक्सपेंशनरी पॉलिसीज़ पर काम किया है कि कैसे भी करके इकोनॉमी को एक्सपेंड किया जाए। तो नेपाल आज दुनिया में बोला वो फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमीज़ में से एक है, जहां पर सबसे ज़्यादा मिडिल क्लास पॉपुलेशन रहती है, मतलब टोटल पॉपुलेशन का एक बहुत बड़ा हिस्सा मिडिल क्लास है। और India जैसे कंट्रीज़ जहां पर बॉर्डर बिल्कुल ओपन है, जिसके साथ में socio cultural economic political ties हैं हमारे, तो बोला आसानी से हम प्रोग्रेस कर पाएंगे, कोई इशू हमारे साथ में नहीं होने वाला। बेसिकली ये आर्टिकल जो है वो इस नैरेटिव के खिलाफ है, क्योंकि अभी फ़िलहाल बहुत सारा ऐसे आ, मतलब सोशल मीडिया पे प्रोपेगेंडाज या फिर इश्यूज चल रहे हैं कि नेपाल की इकोनॉमी भी कहीं बर्बाद ना हो जाए, तो इसलिए ये आर्टिकल आपके सामने था। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है कि सेडिशन लॉ को क्यों ख़त्म हो जाना चाहिए। देखो, जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में डिबेट हो रहा था ना, तो बी आर अंबेडकर जी ने भी क्या कहा था, लिबर्टी, इक्वालिटी एंड फ्रेटर्निटी, ये ट्रिनिटी है, बोले ये तीनों की तीनों की प्रेजेंस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, एक का भी एलिमिनेट होना बाकी दो की वैल्यूज़ को ख़त्म कर देगा, ठीक है। तो बोले इन तीनों प्रिंसिपल्स को मेंटेन करना ही बोला हमारे डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ को अपहेल्ड करने में हेल्प करेगा।
फिर उसके बाद में बात आई सेडिशियस, सेडिशन की या सेडिशियस लॉ, लॉ की, सेक्शन 124 ए ऑफ इंडियन पीनल कोड। तो उसमें भी बात आई, तब बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म हो रहा था, बोले ये इंग्लिश लॉ है, इसमें अंग्रेज़ों ने हमारी freedom of speech and expression को कर्ब करने की कोशिशें की थी, तो बोले फिर भी हमने इसको कंटिन्यू किया। वैसे कल का जो हमने एक्सप्लेन पेज डिस्कस किया है वो आप ज़रूर देखना, उसमें पूरी डिटेल दी हुई है कि कौन-कौन जेल में गया था, क्या हिस्ट्री है इस आईपीसी के 124 ए सेक्शन की। तो बेसिकली आज की परिस्थिति अभी कुछ ऐसी ही है कि जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 19 क्लॉज 1 सब क्लॉज ए, जिसमें freedom of speech and expression दिया हुआ है कि एक इंडिविजुअल अपनी अभिव्यक्ति जाहिर कर सकता है, अभिव्यक्ति दे सकता है, ठीक है। तो उसमें अगर इंडिविजुअल कोई स्टेटमेंट ऐसा दे दे जो कि पब्लिक डिसऑर्डर क्रिएट कर दे, केदारनाथ सिंह केस के बेसिस पे 1962 का केस है, तो उसमें सेडिशन चार्जेस लग जाएंगे। तो राइटर यही बोलना चाह रहे हैं कि बोले ये कॉलोनियल पीरियड का कानून है, इसको ख़त्म होना चाहिए। यहाँ पर हम डेमोक्रेटिक कंट्री में जी रहे हैं कि अगर कोई भी अपनी पॉलिटिकल डिसेंट शो करे, मतलब जो सरकार है उसके खिलाफ में अगर अपनी नाराज़गी जाहिर कर दे, तो बोलो उसको जेल में डाल दिया जाता है। साथ में कल का कंसर्न हमने देख लिया था कि अगर 124 ए को रिपील भी कर लिया जाता है, वैसे एक बार तो इंटरिम स्टे लगा दिया, पर अगर रिपील भी कर लिया जाता है तो प्रॉब्लम यह है कि unlawful activities prevention act UAPA 1967 का जो एक्ट है वो यूज़ कर लिया जा रहा है आजकल freedom of speech and expression को कंट्रोल करने के लिए। साथ में एनसीआरबी का डेटा है वो ये कहता है कि अभी 2014 से लेकर के 2020 तक लगभग 400 के लगभग केसेस हैं वो पेंडिंग पड़े हुए हैं। इसका मतलब क्या है कि भाई कन्विक्शन रेट बहुत कम है। कन्विक्शन रेट कितनी आ रही है? 3% से लेकर के 33% तक की कन्विक्शन रेट रही है 2014 से लेकर के 2020 के बीच में। इसका मतलब ये हो गया कि पेंडिंग इतनी ज़्यादा है, केसेस लगातार बढ़ते चले जा रहे हैं, पर आउटकम कोई पॉजिटिव नहीं है। तो कल का एक्सप्लेन पेज आप एक बार डिटेल में ज़रूर देख लेना। कल का मतलब हो गया कल की डेट थी 12 तारीख, ठीक है ना, 11 तारीख का, ठीक है, तो वो आप ज़रूर देख लोगे। आगे चलते हैं, सॉरी 12 तारीख का जो हमारा एक्सप्लेन पेज का डिस्कशन है वो आप ज़रूर देख लेना, उसमें फर्स्ट आर्टिकल ही है वो, उसमें पता पड़ जाएगा डिटेल। फिर देखो मैरिटल रेप से रिलेटेड ये आर्टिकल है, डिबेटिंग द एक्सेप्शन। देखो दिल्ली हाई कोर्ट में सुनवाई चल रही थी कि सेक्शन 375 ऑफ इंडियन पीनल कोड, जिसमें कि रेप के लिए पनिशमेंट, रेप को पनिश करने के लिए बोला हुआ, पर उसमें एक एक्सेप्शन है, एक छूट है कि मैरिटल रेप जो है, मैरिटल रेप का मतलब एक हस्बैंड अगर अपनी वाइफ के साथ में सेक्सुअल इंटरकोर्स करे और वाइफ की उम्र अगर अस्सी सॉरी अठारह साल से अगर ज़्यादा है तो उस केस में, 18 साल से अगर उम्र ज़्यादा है तो उस केस में उसको मैरिटल रेप के तौर पे कंसिडर, मतलब एक तरीके से कि उसको रेप की कैटेगरी में नहीं डाला जाएगा, इस तरीके का प्रोविज़न है। तो मुद्दा ये था कि भाई मैरिटल रेप के चक्कर में बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है जो भी वाइफ्स हैं उनका। तो फिर इस चीज़ को सुनते हुए दो जजेस की बेंच थी, तो एक जज ने तो ये कहा कि इसको ख़त्म होना चाहिए, सेक्शन 375 में जो एक्सेप्शन या छूट जो मिली हुई है मैरिटल रेप को वो नहीं मिलनी चाहिए, रेप तो रेप होता है। दूसरी चीज़ ये कि भाई सेकंड जज जो थे उन्होंने ये कहा कि भाई एक बार ये तो देखो कि एक तो स्ट्रेंज जान मतलब दबाव लगा कर ये स्ट्रेंजर जो है वो सेक्सुअल इंटरकोर्स कंडक्ट कर रहा है किसी फीमेल के साथ में और एक उसका हस्बैंड ही कर रहा है, ठीक है, चाहे उसकी विल है या विल विल है या नहीं है, तो उस केस में दोनों को क्या आप इक्वेट कर सकते हो? फिर एक जज जिन्होंने बोला कि आर्टिकल ये जो सेक्शन 375 है इसको स्क्रैप कर देना, इसमें जो एक्सेप्शन है इसको ख़त्म कर देना चाहिए, क्योंकि आर्टिकल 14 और आर्टिकल 21 का कॉम्प्रोमाइज़ हो रहा है, इक्वालिटी बिफोर लॉ और दूसरा light right to life with dignity. तो दूसरे जज ने क्या कहा कि बोले यहाँ पर कोई वायलेशन नहीं है, एक बार मैरिज के इंस्टीट्यूशन को भी तो आप अंडरस्टैंड करो। तो ओवरऑल देखो दिल्ली हाई कोर्ट की ये दो जजेस की बेंच में तो स्प्लिट आया है, इसका मतलब वर्डिक्ट नहीं निकल के आया। अब बात ऐसी है या तो तीन जजेस की या उससे ज़्यादा जजेस की बेंच बैठे तो बात बने, या फिर मुद्दे के लिए देखो ऑलरेडी दिल्ली हाई कोर्ट ने सर्टिफिकेट इशू कर दिया है कि आप अपील कर दो और सुप्रीम कोर्ट में ले जाओ इस मुद्दे को। और कर्नाटका हाई कोर्ट में भी एक केस पेंडिंग है, गुजरात हाई कोर्ट में भी केस पेंडिंग है, वहां जाकर के सुप्रीम कोर्ट जो है वो अच्छे से देख ले, क्योंकि ये मुद्दा बड़ा सॉलिड बन चुका है, ठीक है, सब्सटेंशियल इशू बन चुका है कानून के लिए। तो बोले सुप्रीम कोर्ट में एक अच्छे से बड़ी बेंच बैठ करके फिर बाद में इसके लिए ओपिनियन दे तो ठीक रहेगा। सो ये चल रहा है पूरा सिनेरियो। आगे देखते हैं क्या होता है। डिस्कशन यहीं खत्म है। Thank you very much.